जालंधर के जेपी नगर स्थित अगरवाल अस्पताल के माहिर डॉक्टरों की टीम ने एक बार फिर से युवा मरीज की जान बचाने में सफलता हासल की है ये मरीज जिसका नाम रीना है और उसकी उम्र 38 वर्ष है उसमें दो महिने पहले एक उत्पादित पदार्थ निगल लिया था जिससे उसकी फूड पाईप सिकुड चुकी थी तब उसका ओपरेशन कर पेट के जरिये पाईप लगा कर मरीज का खाना पीना शुरू किया गया बंद हो जुका है वही मरीज की आर्थिक हालत भी बहुत कमजोर है और वे अपना इलाज करवाने में भी असमर्थ थी जिसके बाद अस्पताल के ओनर डॉक्टर मनीश अगरवाल ने उन्हें चिंता ना करने के लिए कहा और मरीज का फ्री इलाज किया मरीज के पेट में पाइप भी डाली गई और अब इसके जरिये मरीज खाना भी खा रही है गौरतलम रहे कि अगरवाल अस्पताल के डॉक्टर मनीश अगरवाल ने पहले भी कई बार गरीबों की सहायता की है और आगे भी अपने नेक काम जारी रखेंगे जाल अंधर से हल चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट आगे रिना है सटको तिन में ने पहली भी पूरी आई सी तैने गुतिना तो तजाब किता गया सी फदिकर के फूल पाई पूरी गल गी सी एक तो खाना पीना बाई बंद हो गया सी उस समय से अबजनसी प्रप्रेशन करके दिपोर एदि पेट रहे नहों रस्ता बना आया स तो कि अब अधिक तो कलतीना बाट निकल गी जिए जग़ा ते अब से आई होी सी मैदे देविच उदिकर के की है कि विए उता खाना बिना बंद हो गया तो कि मूर भी था खानी सबदी ते टूब एदी बाहर आगी सी ए रहे चार दिल कुछ निका था पीता गी तो यदिक जानने किसी, मैं अपा एक मनुखता देख सोच के रबदे रांस सोच की कि भी अपा इस पेशन उजे आप नहीं दी जान बचाईए, नहीं क्यों पाई देदी मौत हो सब दी है, अपा रिरोक लिए से सिकें तड़ सारा लाजन से अप इंदर तो अगरम आसको दुप्री कि कोई भी पेशन बिना पैसे करके पैसे दी काट करके उदी जान ना जाए